सर्वप्रथम अटल तख्त पर विराजमान राम नाम निर्गुण धारा के सोल में पातशाह केवल ज्ञानी नारायण जी महाराज के चरण कमलों में अनंत बार दंडोत प्रणाम करते हुए अटल तख्त पर विराजमान सतगुरु सुखराम जी महाराज के अणवे ज्ञान के चरण कमलों में अनंत बार दंडोत प्रणाम करते हुए राम सभा में आए सभी दृश्य अदृश्य भक्तजनों एवं जीवात्माओं को राम जी राम। केवल आध्यात्मिक सत्संग समारोह राम नाम साधना शिविर आज हमारे भारत देश के जोधपुर, जो बहुत ही प्रमुख नगर है भारत देश का, जिसे सूर्य नगरी कहते हैं, जहाँ पर सूरज का तेज होता है। आप सभी लोगों ने एक सूरज का तेज देखा है आज तक, लेकिन इस शिविर में हमारे सतगुरु जी महाराज, जिनके पास करोड़ों सूरज का तेज है, ऐसा विज्ञान लेकर आए हैं। सतगुरु सुखराम जी महाराज जो इस संसार में बहुत बड़े संतों के रूप में उभरे, जिन्होंने 18 साल की अखंड समाधि लगाई और उन्होंने अपने अंतिम समय में भारत देश की सबसे उत्तम भूमि उत्तर प्रदेश के जिला बांसबरेली के ग्राम रिछोला में जाकर दसवां द्वार तोड़कर अमरधाम को पधारे। रिछोला गांव में ये घटना आज से 207 साल पहले होती है और ये विज्ञान जो शिरोमणि है पूरे संसार में, जिसे रविदास, कबीरदास, मीराबाई आदि ने गाया, उस विज्ञान को उत्तर प्रदेश में पुनः सतगुरु सुखराम जी महाराज ने पहुंचाया और वहाँ से ये विज्ञान आगे बढ़ता है, जैसे हमारे सभी भाइयों ने आपको बताया। आज उन्नीस सौ बानवे से सतगुरु जो हमारे सामने इस समय अटल तख्त पर विराजमान हैं, नारायण जी महाराज बहुत ही सरल तरीके से जीवों तक पहुंचा रहे हैं। हमारे ट्रस्ट का जो मुख्य उद्देश्य है वो राम नाम के विज्ञान को अगली पीढ़ी में बाकायदा प्राकृतिक रूप में फुल्ली फंडामेंटली संपूर्णता के आधार पर आदि अनाद में संत जो कह गया, महाराज साहब ने कहा आदि अनाद में संत जो कह जाते हैं वो हमेशा सच होता है। हमारे संतों ने बताया कि राम राम रटेंगे, समाधि में जाएंगे, शून्य समाधि लगेगी, दसवां द्वार टूटेगा तो आपको परम धाम की प्राप्ति होगी। आज संसार में बहुत संत हैं और बहुत कम संत हैं रामस्नेही समाज में, लेकिन सतगुरु जी महाराज बहुत सहजता से लगातार पूर्णता की प्राप्ति करते हैं, करवाते हैं।
आपने खुद भी वो पद प्राप्त किया है और आज आप दूसरों को प्राप्त करवा रहे हैं। संतो भाई मैं ऐसा साधु, साधो भाई मैं ऐसा सदगुरु चाहूँ, राम नाम का भरभर प्यारा आप पिए मोए प्यावे। जो खुद भजन करता हो वो अखंड और मुझे करावे, मुझे ऐसा सदगुरु चाहिए। आज हमारे संत जी बिल्कुल वैसे ही हैं। ये छः दिन के सात दिन के शिविर में बाहर आते हैं, उसके बाद ये फिर अकेले में एकांत में चले जाते हैं, सत्संग करते हैं, लेकिन साथ संगत को अपने लारे नहीं रखते। आपका मुख्य उद्देश्य है कि जो संतों का विज्ञान है वो सहजता से जो हमारे जीव हैं चौरासी में, उनको निकालते हुए परमार्थ करते हुए करते हुए करते हुए चौथे धाम पहुंचाना। अब सभी से निवेदन है कि वो अपने मोबाइल या तो स्विच ऑफ कर लेवें या साइलेंट पे कर लेवें, क्योंकि महाराज साहब का अमृत वाणी प्रवचन, अद्भुत प्रवचन प्रारंभ होने जा रहा है। हम आपको बता दें, इन तीन दिनों में महाराज साहब ने सैकड़ों जीवों को उस राम नाम के प्याले के विषय में बताया और 10 से 20 जीव समाधि में जा चुके हैं पिछले तीन दिनों में। जैसे कि महाराज साहब ने बताया कि जीवन थोड़ा है, घी बहुत महंगा है, अगर आप दही को लोगे तो कैसे बिलोगे, कैसे आप उसको माखन बनाओगे, कहाँ उबालोगे, कहाँ गर्म करोगे, आपका दही खराब हो सकता है। उसी प्रकार जीवन बहुत थोड़ा है, महंगाई का ज़माना है, आप कौन सी भक्ति करोगे, कैसे प्राप्ति करोगे, तो इससे बेटर है, सबसे बेस्ट है कि राम नाम का साधन आप अपना लो। और जो राम नाम है वो घी के समान है, उसी के विषय में महाराज साहब लगातार बता रहे हैं। कल महाराज साहब ने बताया कि हमारा शरीर एक बहुत बड़ी प्राकृतिक मशीन है और वो प्राकृतिक मशीन में चौरासी वायु चल सकती हैं, जिसमें तिरासी वायु हमेशा चलती रहती हैं, जो क्रोध के, प्रेम के, लालच के, घमंड के रूप में जानी जाती हैं। लेकिन चौरासवीं वायु जब चलेगी तो परमात्मा का दीदार होगा, दसवां द्वार टूटेगा। वो चौरासवीं वायु महाराज साहब के द्वारा ही चल सकती है। आज उसके विषय में महाराज साहब और हम सबको अवगत कराएंगे। तो हम सब जीव, मैं मतहीन अल्पमत होरी आपन विरत रखाओ, हे सच, हे सतगुरु सच्चे पातशाह, आपके चरणों में बार बार विनती है, आप अपनी मधुर मधुर वाणी से संतों के अटल वचनों को हमारे हृदय में प्रवेश कराइए। राम जी राम महाराज।
राम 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 राम। प्रथम वंदन गुरुदेव जी, जिण दियो नाम तत्सार। द्वितीय वंदन राम जी, जिण मेटा भरम विकार। तृतीय वंदन सब संत जन, अनंत कोट जन सार। जारी पद रज परसता, हंस उतर जय पार। ऐसा भेव बतावे जो सिमरथ गुरु मेरा। राम मिले इन में काटो विष झेरा। कुदरत तेरी साइयाँ मुझे लखी न जावे। मोमन ऐसी ओ पूजे कैसे हरि पावे। देही स्थूल न रूप के घर गांव न काया। किस विध वेला कीजिए त्रिभुवन पतराया। पूरब प्रीत पिछाड़े के मेरे घर आवो। मैं दुखिया तुम बायरा मुझे दर्श दिखावो। मैं निर्बल बलहीन हूँ मुझ शरे न काई। शरणागत सुख राम के हरि मिल जो मुझ माई। साहिब कृपा कीजिए गुरु गोविंद जन आड़। हृदय हरि गुरु बैठ कर बोलो निर्मल बाण। मैं बुद्धहीना बापना पशु पंखी जड़ जोय। तुम हरि बोलन हार हो क्या जानेगा कोई। मैं खूनी हूँ रावला कौन चूक करतार। रोम रोम विषते भरा चूका गुनाह न पार। मेरी करनी देखता मुक्त भवा नहीं होए। नरक कुंड में झूले वो कै सुख देव जी तो। बार बार विनती करूं बार बार प्रणाम। सतगुरु नीका राम जी के चरण कमल विश्राम। परम दयाल सदगुरु सुखराम जी महाराज, सदगुरु निर्भय राम जी महाराज, सदगुरु नीका राम जी महाराज, कृपा करो दया करो राम जी राम। मेरे तो आधार एक राम के चरणारविंद मेरे तो आधार केवल राम के चरणारविंद, राम के चरणारविंद, गुरु के चरणारविंद, राम के
चरणारविंद,
गुरु के चरणारविंद, मेरे तो आधार केवल वाणी के चरणारविंद, मेरे तो आधार
केवल वाणी के चरणारविंद,
वाणी के चरणारविंद, गुरु के चरणारविंद, वाणी के
चरणारविंद, गुरु के चरणारविंद,
मेरे तो आधार केवल राम के चरणारविंद,
मेरे तो आधार केवल राम के चरणारविंद,
मेरे तो आधार केवल राम के
चरणारविंद, मेरे तो आधार केवल राम के चरणारविंद।
बोलो राम। हम यूपी के रहने वाले हैं। यूपी में रामचंद्र भगवान ने अवतार लिया, यूपी में कृष्ण भगवान ने अवतार लिया, यूपी में ही रामानंद जी और कबीर साहब, इन संतों ने अवतार लिया। यूपी में बड़े बड़े दानवीर हुए हैं, राजा हरिश्चंद्र, जिन्होंने अपने बेटे के ऊपर आरा चला दिया, वो भी यूपी में हुए हैं राजा मोरध्वज। हमारे यूपी में ही सगर वंश में भगीरथ हुए, जो गंगा जी को पृथ्वी पर लाए। सब जीव आत्माओं का उद्धार करवाया, करोड़ों पुरखे तरवाए गंगा जी को ला करके। हमेशा यूपी में जो मिला वो दूसरे वाल देश वालों को और दूसरे राज्य वालों को उन्होंने जरूर बांटा। यूपी में जब राम आए तो उन्होंने करोड़ों जीवों का उद्धार किया, करोड़ों जीवों को ज्ञान बता करके उद्धार करवाया। कृष्ण भगवान आए, तमाम राक्षसों को तारा और जीवों का उद्धार किया। ऐसी वहाँ के संतों ने, जैसे सदगुरु नीकाराम जी महाराज ने वहीं यूपी में अवतार लिया। सदगुरु सुखराम जी महाराज रिछोला पहुँचे, वो भी यूपी में है। यूपी की माताओं ने ऐसे बच्चों को, ऐसे लालों को जन्म दिया जिनका नाम था गिरधारी लाल। और गिरधारी लाल को लेने के लिए सदगुरु सुखराम जी महाराज यूपी पहुँचे। हम जिस प्रदेश में रहते हैं उस प्रदेश का नाम है उत्तम प्रदेश, उसे ब्रैकेट में कह दिया यूपी। यूपी वालों को जो मिला उन्होंने बांटा। सतगुरु नीकाराम जी महाराज को बहुत बड़ा ज्ञान मिला। कहाँ से मिला? सतगुरु निर्भय राम जी महाराज वहाँ पहुँचे थे रिछोला में। तो नीकाराम जी महाराज छोटे से थे, उन्हें ज्ञान दिया, दीक्षा दी, तो महाराज जी ने वहाँ भजन किया। हमारे सतगुरु महाराज की एक इच्छा थी कि हम भी देश में भ्रमण करेंगे, राम नाम का प्रचार करेंगे। उस समय यातायात के संसाधन कम थे, रेल चलती थी वो भी कम चलती थी, थोड़े जीवों को ज्ञान मिल पाया। सन अस्सी के करीब सदगुरु नीकाराम जी महाराज ने अपना शरीर छोड़ दिया, संसार से विदा हो गए। और एक बात कह गए कि मैं ये सता दिए जा रहा हूँ, जो नीका पंथ में आएगा, जो इस राम नाम के नीचे आएगा, उसके अंदर गुण अवश्य पैदा होगा, उसके अंदर जागृति अवश्य होगी। क्योंकि सतगुरु नीकाराम जी महाराज को सतगुरु निर्भय राम जी महाराज ने ज्ञान दिया। सतगुरु नीकाराम जी महाराज ने भजन करके, अनुभव करके, समाधि में जा करके उस पद को पाया और अपने शिष्यों को वो ज्ञान दिया। वही ज्ञान देने के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ। मेरा उद्देश्य सिर्फ एक यही है, मैं किसी की भलाई बुराई नहीं करता। आप आकर के राम भजन स्वयं करके स्वयं देख लो कि वास्तव में मैं कौन हूँ, मेरे अंदर क्या है। इस चीज़ को समझाने के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ। मैं किसी का विरोध नहीं कर रहा हूँ। मैं तो कहता हूँ जितने संत यहाँ पर हो सब आओ, अपना अपना अनुभव शेयर करो कि हमने इतने दिन भजन करा, हमें ये अनुभव हुआ, तो हमारा भी दिल खुलेगा, वाह वाह वाह, कि हमारे देश में राम नाम का प्रचार खूब हो रहा है, अनुभवी संत हैं। मैं तो सबको बुलाया पर कोई नहीं आ रहे, उनकी मर्जी। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु दे मूरत देखी तिन तैसी।
प्राणिया रे सतगुरु तारण हार, प्राणिया रे सतगुरु तारण बिस्वा बीस इक्कीस ऊपर, बिस्वा बीस इक्कीस ऊपर और हजारी जाड़ प्राणिया रे सतगुरु तारण
हार। हार। प्राणिया रे सतगुरु तारण हार।
वेद पुराण कुरान जोया, सुन सुन की ओ विचार। वेद पुराण कुरान जोया, सुन सुन की ओ पार ब्रह्म को भेद नहीं, पार ब्रह्म
विचार। को भेद नाही।
त्रिगुण को जस लार, सतगुरु तारण हार। प्राणिया रे सतगुरु
तारण हार।
प्राणिया रे सतगुरु तारण बोलो राम।
हार।
प्राणिया रे सतगुरु तारणहार, विश्वा बीस इक्कीस ऊपर तिण में फेर नस्ता सार। हरि गुरु एक हैं सतगुरु फेर विशेष, जा निपजा सुख राम के हंस जुगे जुग देख। गुरु परमात्मा एक ही हैं, मगर सतगुरु चीज है वो विशेष है। वो सतगुरु कब पैदा होगा? जब गुरु भेद बताएंगे, चेला राम राम रटेगा, नयनक्षर की जागृति होगी, वो सतगुरु है। प्राणियारे सतगुरु तारणहार। उस सत्य के द्वारा ही आप मोक्ष जाएंगे, नौ द्वार छोड़ के दसवां द्वार तोड़ करके। तो महाराज जी फरमाते हैं, मैंने वेद में भी देखा, चारों वेदों में देखा, नाम नहीं मिला तारने वाला। वेद पुराण, मैंने पुराण पढ़े, जिनका पुराण उनकी महिमा।
शिव पुराण में शिव जी की महिमा, विष्णु पुराण में विष्णु भगवान की महिमा, गरुड़ पुराण में गरुड़ जी की महिमा, ब्रह्म पुराण में ब्रह्मा जी की महिमा, वेद पुराण कुरान जोया। फिर मैंने कुरान को भी पढ़ के देखा, क्या इसमें परमात्मा से मिलने का भेद है? वेद पुराण कुरान जोया, सुन सुन कियो विचार, पार ब्रह्म को भेद नहीं, त्रिगुण को जसलार, प्राणिया रे सतगुरु तारणहार। अब सत्य क्या है? ये कहा कि कोट नाम संसार में ताते मुक्त न होए, राम नाम गुप्त जप बूझे बिरला कोय। करोड़ों नाम इन संसार में हैं, पर राम नाम के समान कोई नाम नहीं है। अब राम के लिए सत्य क्यों कहा गया है? बहुत से नाम है कि उनको सत्य बोल दिया जाता। राम के लिए कहते हैं कि राम नाम सत्य है। शंकर भगवान ने भी राम नाम का जाप करा, इस नाम को महामंत्र बताया, क्योंकि इसके अंदर क्या है, विशेषता है। राम नाम सत्य है। राम राम रटे से एक नाम निकलता है। जैसे दूध में क्या चीज सत्य है? घी। दूध दो दिन, चार दिन, दस दिन आप रख सकते हो फ्रिज में, मगर दस ग्यारह दिन के बाद वो दूध खराब हो ही जाएगा। जब दूध खराब हो जाएगा तो उसमें बसने वाला घी आपको नहीं मिल पाएगा, घी नहीं मिल पाएगा, दूध खराब हो गया। और समय रहते आपने आज कल परसों में दूध उठा करके, दही जमा करके, मथ करके मक्खन निकाल लिया और घी को औटाए लिया, तो चाहे हजार साल रखा रहे वो घी खराब नहीं होगा। होगा खराब? सुना आपने घी खराब हो गया कभी? घी खराब नहीं होता, भले वो खाने योग्य ना रहे पर वो खराब नहीं होगा। ऐसी राम नाम सत्य है। हम राम राम को रट रहे हैं सांस उस सांस में। मनुष्य के अंदर क्या चीज सत्य है? एक सांस जो आ रही है जा रही है। किसी धर्म के व्यक्ति की मौत हो जाए तो क्या देखते हैं? उसकी नाड़ी देखते हैं, नाड़ी देखते हैं बंद हो गई, चल रही है। फिर सांस को देखते हैं, नहीं चल रही है। किसी भी व्यक्ति का, किसी भी जाति का व्यक्ति हो, सबका धर्म एक ही है, सांस।
उस सांस के द्वारा हम राम राम कर रहे हैं, सांस को ले जा रहे हैं और ला रहे हैं, ले जा रहे हैं और ला रहे हैं, तो इनका घर्षण हो रहा है। घर्षण से क्या निकल रहा है? जैसे पत्थर से पत्थर टकराता है तो आग निकलती है, पत्थर से पत्थर टकराने पर आग निकलती है। ऐसे राम राम कहने से वो सतगुरु पैदा होता है, वो सत्य पैदा होता है। जिनके अंदर वो सत्य पैदा हो गया, जिसने अमृत पी लिया वो अमर हो गया। जिसके अंदर सत्य पैदा हो गया फिर वो असत्य से दूर हो गया। इसलिए महाराज जी समझाते हैं, प्राणिया रे सतगुरु तारण हार, प्राणिया रे सतगुरु
सतगुरु तारण हार,
उससे मोक्ष होगी। तो महाराज जी समझाते हैं, हमने संसार में क्या क्या देखा। जोगी देखा, जंगम देखा, खट दर्शन व्यवहार। जोगी देखा, जंगम देखा, खट दर
सण व्यवहार।
तीन लोक में सब पचहारे, तीन लोक में सब पचहारे, ताको का विचार। सतगुरु तारण प्राणिया रे सतगुरु तारण हार।
तारण हार, सतगुरु तारण हार।
महाराज जी फरमाते हैं, हमने योगियों के पास गए तो उन्होंने योग की कला हमें सिखा दी। कौन कौन सी कला सिखा दी? हमें आंतों को बाहर निकालने की विधि सिखा दी और नाक के द्वारा धोती को अंदर डाल करके इस नाक से निकालना सिखा दिया, और योग के द्वारा प्राणायाम के द्वारा हमको ऊपर पहुंचा दिया, काल के पसारे तक पहुंचा दिया। जोगी देखा जंगम देखा खट दर्शन व्यवहार, पार ब्रह्म को भेद नहीं, पार ब्रह्म का भेद नहीं मिल पाया। क्या मिला? रजोगुणी माया, तमोगुणी माया, सतोगुणी माया, त्रिगुण को जसलार, प्राणिया रे सतगुरु तारणहार। अब संसार में गुरु गुरु सब बड़े, गुरु गुरु सब बड़े, अपनी अपनी ठौर, सबद विवेकी पारखी, सो सतगुरु कहिए और।
सब गुरु अपनी अपनी जगह पे पड़े हैं, मगर जो सत्य पैदा करवा दे आपके अंदर, ये नहीं गुरु महाराज कह रहे हैं हमने तुम्हें दसवें द्वार पे भेज दिया, चेला ने मान लिया, ये तो गलत है। चेला स्वयं देख के बताए कि वास्तव में मैंने अनुभव किया शरीर में अपने, वो सत्य है और वो ही सतगुरु है।